Hi hello guys welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो शेयर करने वाली हूँ, वो भी है टिप्स एंड ट्रिक्स के। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप करके देखोगे ना तो कोई सा भी टिप्स आप मिस कर सकते हो और क्या पता आपका लिए बहुत ज़्यादा काम का भी हो। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो चलो स्टार्ट करते हैं tip number one. Tip number one है वह है इस तरह से स्पैचुला से लेके वुडन की स्पैचुला सभी रखते हैं अक्सर, क्योंकि हम नॉन स्टिक बर्तन में इन्हों को यूज़ लेते हैं। ये ही यूज हम नॉन स्टिक बर्तन में यूज लेते हैं, लेकिन रखे रखे तो इन्हों की शाइनिंग भी चली जाती है। एक तरह से ऐसे लगता है पता नहीं कौन से ज़माने के खरीदे हुए हैं, इस तरह की इन्हों की शाइनिंग बिल्कुल भी नहीं रहती है। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, इसमें एक बाउल लेना है और इसमें डालना है आपको सरसों का तेल। आप कौन सा भी ऑयल ले लीजिएगा खाने वाला है। तो इसमें दो से तीन बूंद के लगभग मैंने डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। और फिर बाद में इसमें सेकंड जो चीज़ जाएगी वो है वाइट विनीगर। बस दो चीज़ें इसमें जाएगी और इसका बहुत ही अच्छा सा सोल्यूशन बन के रेडी हो जाएगा। तो ये वुडन की स्पैचुला हो गया। चकला बेलन ले लीजिए, चकला बेलन हम यूज ही रोज़ ही लेते हैं। तो उन्होंने क्या होता है कि चकला बेलन की शाइनिंग बिल्कुल चली जाती है और दिखने में अच्छे नहीं लगते, ऐसे लगता है पता नहीं कब का ये ख़रीदा हुआ है, तो इस तरह के लगते हैं। तो इस तरह आपको क्या करना है, अच्छे से इसको मिला लेना है, बिल्कुल इसकी थिकनेस सी हो जाएगी मिलाने से ये विनीगर और जो ऑयल मिलाएंगे ना, तो इस तरह का बहुत ही अच्छा सा हमारा सोल्यूशन बन के रेडी हो जाएगा। तो ये रखे रखे स्पैचुला और इनमें ये भी प्रॉब्लम आती है कि जैसे बारिश का मौसम हो गया तो सीलन के कारण क्या होता है कि इनमें फंगस भी लग जाता है, फंगस लगने का डर होता है, फिर वो हमारे स्पैचुला दिखने में अच्छे नहीं लगते हैं, फिर हमें धोने पड़ते हैं और उनकी शाइनिंग भी ख़राब हो जाती है, हमारे स्पैचुला भी ख़राब हो जाता है। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, कॉटन का कपड़ा लेना है, जो सोल्यूशन हमने बनाया है ऑयल और विनीगर मिला के, तो उसमें डिप करके और सिंपली आपको इन्हें सभी पे अप्लाई कर देना है। तो ऐसे लगेंगे जैसे ये देख सकते हो गाइस, पहले कैसे ये नज़र आ रहे थे और आप कैसे इन्हों की शाइनिंग आ गई है। तो इन्हों में रखे रखे भी जैसे फंगस लगने का डर होता है ना, वो भी नहीं लगेगा, फंगस भी इसमें नहीं लगेंगे और दिखने में भी अच्छे लगेंगे। ऐसे लगेंगे जैसे मार्केट से आज ही आप इसको ख़रीद के लाए हो, इतनी अच्छी इन्हों की शाइनिंग आने वाली है। तो जैसे मैं बता रही हूँ ना, इस तरीके से आप इन्हों पे अप्लाई करिएगा। आपके जो भी वुडन के कोई भी स्पैचुला हो या चकला बेलन हो, उन पे सभी पे अप्लाई कर सकते हो, इनकी चमक वापस आ जाएगी और दिखने में बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो जैसे तो गैस मैंने सभी पे इसको अप्लाई कर दिया है और कॉटन का कपड़ा लेना है और जो चीज़ हमने दो इंग्रेडिएंट लिया है, कुछ नहीं लिया जो घर में अवेलेबल होते हैं। तो जैसे तो ऐसे लग रहा है जैसे आज ही हम खरीद के लेके आए हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट क्या है, वह है जैसे हमारे चाशनी होती है, जैसे हम रसगुल्ले लाते हैं तो इन्हों के साथ चाशनी ज़रूर आती है। तो ये चाशनी को हम वेस्ट समझ के फेंक देते हैं गाइस। तो ये चाशनी है ना हमारे काफ़ी पुरानी हो चुकी है, काफ़ी ज़्यादा पुरानी हो गई है, लेकिन इसको खाने में तो यूज़ नहीं करने वाली, लेकिन और चीज़ों में हम इसको यूज कर सकते हैं। तो इसको यूज किस तरह से करना है, क्योंकि फेंकने से अच्छा है कि हमारी ये कुछ काम आ जाए, क्योंकि इस तरह से हम फेंकते हैं ना तो आ, हमारे पैसों की भी बचत नहीं होती है, क्योंकि बर्बादी होता है। चाशनी आप जैसे चीनी को मेल्ट करके बनाओ, उसकी बजाय इस चाशनी को यूज ले लीजिए, तो आपकी चीनी की बचत भी होगी और हमारी चाशनी भी काम आ जाएगी, हम फेंकेंगे नहीं। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको लेना है नॉन स्टिक बर्तन और उसमें डालना है आपको थोड़ा सा एक चम्मच घी डाल देना है।
तो जो तरीके से मैं बना रही हूँ ना, उस तरीके से आप इसको बनाइएगा, जैसे आप इसको यूज़ क्या क्या लेने वाले हो, कैसे यूज़ लेने वाले हो, तो उसका आगे मैं आपको साथ शेयर करूँगी किस तरह से इसको यूज़ लोगे। तो इसको बनाना क्या है, इसका क्या करना है, वो आप पूरा वीडियो देखिएगा जब भी आपको समझ में आएगा। तो ये चाशनी पूरी मैंने इसमें डाल दी है और ये मतलब दस पंद्रह दिन के लगभग हो गए इसको रखे हुए, तो ये पुरानी हो गई थी। तो इसको मैं खाने में तो यूज़ नहीं लेने वाली, पर लेकिन दूसरे तरीके से यूज़ ज़रूर लूँगी। तो ये बॉईल होने लगी है और कुछ इस तरह से इसमें बॉईल आने लगा है। तो ये थिकनेस में आ जाएगी, इस तरह से थिकनेस में आ जाएगी। तो ये बिल्कुल आपको इसे ऐसा कलर हो जाए, बादामी सा कलर हो जाए। तो ये बादामी सा कलर इसका हो गया है, मतलब हम चीनी डाल के और कैरमल करते हैं ना, उस तरीके से इसका कलर हो जाना चाहिए। तो अभी हमारा इतना ही पकाना है और एक प्लेट लेनी है, उस पर लगा देना आपको घी और सिंपली इसको डाल देना इसके अंदर। इसके ऊपर डाल दीजिएगा और फिर बाद में इसका कुछ नहीं करना है, आपको इस पर रख देना है, सल्फे पे रख रखना है किचन में और ये आराम से 10 मिनट में बिल्कुल इस तरह से हो जाएगी और फिर बाद में आप इसको आराम से निकालिएगा। तो जैसे तो ऐसे कैरमल हो चुका है, जैसे हम चीनी का कैरमल नहीं करते हैं उस तरीके से कैरमल हो चुका है और इसके टुकड़े किस तरह से निकल रहे हैं। तो जैसे हम कई रेसिपीज़ में भी डालते हैं, लेकिन मेरी चीनी ज़्यादा टाइम की हो गई, मतलब चाशनी ज़्यादा टाइम की हो गई थी, तो उसको मैं स्वीट डिश में इनों में तो यूज़ नहीं लेने वाली ही, लेकिन आपकी ज़्यादा टाइम की ना हो तो आप स्वीट डिश में इसको यूज़ ले लीजिएगा। तो अब मैं क्या करूँगी, इसके छोटे छोटे से टुकड़े कर लूँगी, बारीक से टुकड़े इसके कर लेने हैं। तो बारीक से टुकड़े कर लेंगे तो ये एक तरह से हमारी जैसे दूसरी वाली शुगर आती है ना, ब्राउन शुगर, वो बन के रेडी हो जाएगी। तो हम मार्केट से जितनी महँगी ब्राउन शुगर लेके आते हैं ना, वो इसकी बन के रेडी हो जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो छोटे छोटे बारीक करके और मैंने ग्राइंडर जार में डाल के और इसको पीस लिया हो और किस तरह का ये मतलब बिल्कुल पाउडर बन चुका है, बिल्कुल हमारी ब्राउन शुगर बन के रेडी हो गई है। तो ये मार्केट से हम इतनी महँगी खरीद के लेके आते हैं ना, उसके बजाय आप घर पर ही बनाइए। तो ये ब्राउन शुगर है ना, जो मैं खाने में तो नहीं लेने वाली क्योंकि चाशनी कुछ ज़्यादा टाइम की हो गई थी, तो एक मैं इस जार में भर के रख दूँगी। तो ये हमारे जैसे ब्यूटीनेस में कई रेमेडी में काम आती है, तो उसमें मैं यूज लेने वाली हूँ। तो इस तरीके से मैं इसको यूज़ लूँगी। तो ये हमारा एक, हमारा चीनी की बर्बादी भी नहीं होगी, जो हमारा हम फेंकने वाले थे ना चाशनी, वो हमारी काम भी हो जाएगी। कोई नहीं बता सकता कि बेकार चाशनी का मैंने इतना अच्छा ब्राउन शुगर बना के रेडी किया है। तो आपके पास भी कोई चाशनी पड़ी हो तो उसको फेंकिएगा मत, आप इस तरह से ब्राउन शुगर बना के रख लीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको ट्रिक पसंद आई होगी।
अब नेक्स्ट टिप है वह है हमारे इस तरह से कपड़ों से लेके, जैसे सर्दियों के कपड़े हम रखने वाले हैं क्योंकि गर्मी आ चुकी है, तो इनको रखना कैसे, क्योंकि इस तरह के जो मोटे कपड़े होते हैं ना, सर्दियों की जैकेट रे होती है, ये बहुत ज़्यादा मोटी होती है और ये हम रखते हैं तो बहुत ज़्यादा स्पेस घेरती है। तो इसके लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, इस तरह से आपको फोल्ड कर लेना है। जिस तरीके से मैं बता रही हूँ ना, आपके पास कोई सी भी जैकेट हो, जेंट्स वाली हो, लेडीज़ वाली हो, तो कोई सी भी हो, जैसे मैं बता रही हूँ इस तरीके से फोल्ड करिएगा। तो ये हाथों को इसमें डाल दीजिएगा और इस तरह से फोल्ड करके और इस तरह से आप इसको फोल्ड कर दीजिएगा, इसमें डाल दीजिएगा। तो ये क्या है कि बहुत ही छोटा सा फोल्ड हो जाएगा और आपका बहुत ही कम जगह घेरेगा, क्योंकि कई बार हमें क्या होता है कि हमारे बहुत सारे कपड़े रखने होते हैं और जगह बहुत कम होती है, तो यानी स्पेस बहुत कम होता है। तो इस तरीके से आप फोल्ड करके रखोगे ना तो आपके
जहाँ भी आप रखने वाले हो आपका ये बहुत ही कम स्पेस लेने वाला है। तो ये कितनी मोटी मेरी जैकेट थी और ये मेरी बेटी की जैकेट है, तो ये देखने में कितनी मोटी थी लेकिन ये कितना कम स्पेस घेर रही है। और ये जियो मार्ट की मेरे एक सोफर बैग आया हुआ था, तो इसको मैं फेंकी नहीं, इसी में मैं डाल दी हूँ। तो इस तरीके से आप बैग आए हुए हो सोफर बैग, तो उनको फेंकिए मत, आप इस तरह से डाल दीजिए ताकि इसमें धूल मिट्टी जमे ना, क्योंकि हम लंबे समय के लिए रखने वाले हैं, क्योंकि अगली जो सर्दी आएगी ना, सीजन आएगी, उसमें हम काम लेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये ट्रिक भी पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है, वह है इस तरह से झुमके से लेके। तो इस तरह के झुमके हम सभी वेयर करती हैं, शादी पार्टी हो गई सभी हम इनको पहन के जाते हैं। तो कभी कभार क्या होता है कि हर किसी के सूट नहीं करते हैं, इसको पहनते क्या होता है कि अजीब सी इचिंग होने लगती है, खुजली होने लगती है, बिल्कुल भी सूट नहीं करते हैं और तुरंत हम खोल के इनको फेंक देते हैं। और कभी कभार क्या होता है कि ज़्यादा समय के लिए हम पहन लेते हैं तो बहुत ज़्यादा हमारे कानों में पेन भी होने लगता है, दर्द होने लगता है और कभी कभी बार तो पस सी पड़ जाती है, यानी पकने लग जाते हैं। तो नकली थोड़ी देर के लिए पहन लेते हैं ना तो हमारे कान पकने लग जाते हैं। तो उसके लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, इस पर नैन पैड लगा देनी है, क्योंकि ये नकली होते हैं, ये सोने चांदी की तो होते नहीं है, तो हर किसी के सूट नहीं करते हैं। तो इसके ऊपर आप एक लेयर लगा दोगे ना नैन पेंट की, तो वो आपको इन्फेक्शन नहीं करेंगे। नकली आप पहनोगे तो इन्फेक्शन नहीं करने वाले, क्योंकि इस पर एक कोटिंग सी छड़ जाएगी नैन पेंट की, तो वो आपकी स्किन पे एलर्जी नहीं करेगी। तो इस तरह से आप जो भी वेयर करती हो नकली वाले, तो इन पे सभी पे जितने भी आपके पास रखे हुए हैं तो आप इन सभी पे इस तरह से नेट पेंट ले लीजिएगा। मल्टी कलर की जो मैंने गोल्डन कलर की ली है, आप कौन सी भी जैसे मल्टी कलर की होती है ना वो सभी पे अप्लाई हो जाती है। तो मैंने गोल्डन कलर की नेट पेंट लीजिएगा, सभी पे अप्लाई हो जाएगी। यदि गोल्डन कलर की ना हो तो जिस कलर की आपके पास झुमके है ना उस कलर की नेट पेंट इस पर अप्लाई करिएगा। तो जब भी आप इसको पहनोगे ना तो आपके कानों में जो इचिंग सी होती है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो, तो आज के बाद में आपके कानों में वो इचिंग नहीं होने वाली है। अब इनको अच्छे से सूखने देना है, सूखने के बाद में इसको वेयर करिएगा। आप चाहे कितनी देर तक ही पहन के रखिएगा, आपको इन्फेक्शन होता है, खुजली होती है, तो आज के बाद में नहीं होने वाली है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ट्रिक पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब है नेक्स्ट टिप है, वह है इस तरह की सेफ्टी पिन से लेके। तो इस तरह की सेफ्टी पिन हम सभी यूज करती हैं, जैसे साड़ी वेयर करने में, दुपट्टा वेयर करने में, तो उसमें ये यूज आती है। तो कभी कभार क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि जंग सी लग जाती है और जंग आगे से लग जाती है ना तो भोटी हो जाती है। भोटी हो जाती है तो हम जैसे साड़ी दुपट्टा वेयर करने में काम टक करते हैं तो मतलब अच्छे से हम टक नहीं कर पाते हैं, या आगे के जो पहना होता है ना तो भोटा हो जाता है। तो उसको सिंपली आपको कुछ नहीं करना, इस तरह की चाय छानने वाली छन्नी लेनी है और इस पर इस तरह से आप टैप टैप करते जाइएगा। इस तरह से टैप टैप करोगे ना तो उसका जो नुकीला भाग है ना बिल्कुल शार्प हो जाएगा। तो इस तरह से करोगे तो आप चाहे कितने ही भारी आप साड़ी वेयर करो, क्योंकि इस टाइम शादियों का सीजन चल रहा है, तो शादियों के सीजन में हम महिलाएँ हैं ना साड़ी कुछ ज़्यादा जरी वाली पहन लेते हैं तो मोटी मोटी उसकी लेयर बन जाती है। जैसे हम उसको पहनते हैं ना, जैसे सलवार डाल के पहनते हैं तो वो मोटी लेयर बन जाती है तो उसमें जा नहीं पाती है। तो इस तरह की मोटी होती है ना या जंग लगी हुई होगी ना तो वो भी ठीक हो जाने वाली। तो इस तरह से आप करके देखिएगा तो इसका जो नुकीला भाग है ना बिल्कुल शार्प हो जाएगा, चाहे आप कितनी भारी साड़ी वेयर करो या दुपट्टा वेयर करो। तो उम्मीद करती हूँ आपको ट्रिक पसंद आई होगी।
तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा ये टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं रोज़ ही डेली शाम के पाँच बजे ये वीडियो डालती हूँ टिप्स एंड ट्रिक्स का। और आप कहाँ से और कौन से कोने से देख रहे हो, कौन से शहर से देख रहे हो तो कमेंट करके बता सकते हो। और हाँ, यदि आपको कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तो बाय एंड टेक केयर।